ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्टल चैटर्स जरूर देखना, और गाईस, सबसे पहले में शुरुआत करना चाहूँगा, रिवाइवल से, जो कि आपको पता है, डबल लॉबली ने रिलीस कर दिया था, हमने भी रिसंटल देखा, जो डबल लॉबली ने बल्क में सूप स्टार्स को रिलीस किया था, उससे कुछ जिन पह अब लग फोटो देख सकते हैं, यह विन सुकमेन का आइडिया था, कि वो रिवाइवल को अब एक कॉमेडी वाली टैक्नी मनाना चाहते हैं, जहां पर वो इस तरीके के आउट पर यह फिर एटायर में आएंगे, उनका जो थीम सॉंग होगा, वो भी थोड़ा सा फनी होग ऐसा लग रहा है कि भाई, रिवाइवल का करियर उपर नहीं, इसको करने के बाद नीचे ही जाता तो भाई, सभी बात है कि वो अब डेपल लबली कंपनी में नहीं है, और इसे देखकर मुझे पता यह भी लग रहा है कि जैसी कि विन सुकमेन जान मूच के रिवाइवल के जा चुके हैं, जैसा वो चाहता है अपने साथ करना, वैसा वो करेंगे, इसके बारे में आप लोग कैसे रियक्ट हरोगे, मुझे आप लोग कॉमेंट करके जरूर बता सकते हो, अगली स्टोरी के तरफ बढ़ते हैं, और गाईज यह जुड़ी है, डबल लबली के अपने उनने शोज को लाइव करना पड़ेगा, हर अपते उनको रोग के लिए आना पड़ेगा, अनेक्स्ट के लिए आना पड़ेगा, क्योंकि डबल लबली ने अपने फॉक्स और युसे नेटवर्क के साथ जो डील साइन करी है, वो लाइव शो की है, ना कि शोज को टेप करवाते हो, तो हमको ज़्यादा कुछ प्रॉबलम नहीं है, और हम आपके पैसे नहीं काटने वाले क्योंकि जब लाइव शो के नाम पर डील साइन होगी, तो अगर डबल ली शोज को टेप कर रही है, तो ऐसे में नेटवर्क की तरफ से ऐसा प्रेशर, शुरू में विंस कौने को लगा पैसे नहीं है, तो हम शोज को कर वाले लेते हैं, इससे सूफर स्टार्ट के नहीं होगा, तो खेसकते नहीं होगा, तो कह सकते हैं यार या यह वाली चीज़, विंस रुकमेन तो इस समये बिलकुल दानाव या फिर टेत्ढ़ धित बने बने हुए है, उनको टाइम में टेप ही करेगी जो कि सूपर स्टार्स के लिए काफी अच्छी थिंग है अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और गाईज यह जूड़ी है मैंडी रोज और ओटिस की प्रेम कहानी से हम लोगों ने देखा कि कैसे इसकी शुरुआत हुई थी आज से कुछ महीने पहले रैसल मीने में जाकर इसकी जो है अच्छी तरह के से एंडिंग भी स्टिल यह चीज चल रही है और डबल डबली मैंडी रोज और ओटिस को स्टिल जो है टेलिविजिन के ओपर दिखा रही है एक कपल के तौर पर बट गैस अगर मैंडी रोज पर क्या कहती है और मैं मैंडी रोज ने आपर यह बताया कि मैंने खुदिवाल आइडिया पिच किया था क्योंकि पहले से ही ओर्टिस मेरे बारे में टुटर के ओपर सोचल मीडिया पर लिखते रहते थे हाले कि वह उस वे में नहीं था कि वह थोड़ा सा क्रीपी लगे वह काफी क्यूट वे में बदल देते हैं और मैंने विंसुक बैंड के सामने ऐसा आइडिया रखा था और वैसी भी स्टोर लैंड में जो फीमेल है उसका काफी इंपोर्टेंट रोल होता है अगर वो हां नहीं करती चीजों में तो भाई फिर स्टोर लैंड को कंटीनू कर पाना मुश्किल हो जाता तो भाई आपको यहाँ पर थोड़ा सा थैंक्यू करना पड़ेगा मैंडी रोस के रेल लाइफ बॉइफरेंड को भी क्योंको इससे कोई प्रबलम नहीं है क्योंकि अगर उनको प्रबलम होती तो प्रबलम होती मैंडी रोस को और फिर यह चीज़ आपको टेलिविशन के उपर नहीं देखने को मिलती वैल इसके बारे में आप लोग कैसे रियाक करना चाहोगे क्या आपको लोग के थोट्स हैं इसके उपर मुझे आप लोग कॉमेंट करके ज़रूर बता सकते हो और इसके सांद हम लोग बढ़ते हैं हमारी नेक्शन फाइल स्टोरी की तरफ पर नहीं को मिल जाएगा और रिसेंटली हुआ क्या रॉक ने रोमन रेंज के सांद मैच करने को लेकर एक बहुत इंटरस्टिंग आंसर किया और उन्होंने कहा कि डबल डबली के अंदर कुछ भी पॉसिबल है उन्होंने कहा कि मैं रोमन रेंज के सांद मैच करने को लेकर always open हूँ और यही एक बहुत cool thing है इस pro wrestling की you never say never in the world of pro wrestling you never say never to win sick man जो कि मेरे mentor रहे है इस business के बहुत लंबे time से वो मेरे काफी close friend भी है और अगर ऐसी चीज होने की बात हो तो फिर इसको मरा नहीं किया जा सकता और guys उसके बाद एक बहुत बड़ी बात बोरी रॉक ने उन्होंने का कि जब venue ठीक होगा मतलब कि जब जगा सही होगी और जो business model है वो सही होगा हमारे match के लिए तो फिर मैं भाई match बिल्कुल ज़रूर करना चाहूंगा but I am very close with Roman, he is family to me so we will see इसका मतलब guys यहां पर रॉक को देखकर तो लग रहा हूंगी बात उससे कि जैसे कि वो कुल-कुल ओपन है और जैसे उनको मौका सही लगता है वो Roman range के साथ match ज़रूर करने का मौका नहीं चुडने वाले और guys पता नहीं क्यों रॉक की इन बातों को सुनकर बहुत ही जादा है आपको पता है एक तो रॉक जो होलिवुड में जा चुके है रसल मिना की थीम की भी होलिवुड की है तो guys यह काफ़ी इची स्टोर लाइन बी बन सकती है और वैसे भी Roman range सर रॉक अगर एक सांथ किसी एक स्टोर लाइन के अंदर हो तो भाई इनकी chemistry कितनी कमाल की होगी वो मुझे बताने की जुरूरत नहीं है तो मैं excited हो भाई अगले साल के लिए I hope यह जो think चल रहे है इस समय वर्ल के अंदर वो सही हो जाए और जुरूर हमें WWE के अंदर कुछ अच्छा और यह बड़ा मैस ज़रूर देखने को मिले पहले इस मैस की बारे में आप लोग क्या कहने चाहोगे मुझे आप लोग कॉमेंट करके जुरूर बता सकते हो यह वैली वीडियो गाइस अगर आपको अच्छे लेगी तो प्लीज लाइक की मिने कही में जाना और चैनल को अगर लो सब्सक्राइब नोटिफिकेशन बेल को ओन करके आपको मारे चैनल पर सी तरह से प्रो रेस्लिंग से जुड़ी सारी बाते जानने को मिलती रहें से यू गाइस इन मैं नेक्स वीडियो